उसको बंद कर दीजिए। नमस्कार बच्चों, मैं doctor Sumant Singh, Teachers Academy online platform Prayagraj से। बच्चों ये देखिए, पहले बता दीजिए कि ऑडियो वीडियो क्लियर है? ऑडियो वीडियो क्लियर है? शैली चौधरी जी आ गई हैं। ऑडियो वीडियो बताइए बेटा जरा, ऑडियो वीडियो बताइए। Swati Yadav ji, all clear sir. Abhishek Singh बता दिए ऑल क्लियर सर। चलिए बहुत बढ़िया। भूपेंद्र शुक्ला जी भी जुड़ गए हैं इसमें, शैली चौधरी जुड़ गई हैं। चलिए तो मैं बता दूं, देखिए ये assistantprofessor UPHESC GDC botany वनस्पति विज्ञान फ्रूट का लेक्चर टू है, नया बैच प्रारंभ है। कोई भी आपको जानकारी लेनी है nine six two eight nine five nine two three seven और eight three one eight four eight nine two nine one पर आप व्हाट्सअप मैसेज भेजें, आपको यहाँ से जवाब मिलेगा, सारी जानकारी मिल जाएगी। तो फ्रूट को हम आगे बढ़ाएंगे बेटा जी। चलिए फ्रूट को हम आगे बढ़ाएंगे। पिछले क्लास में हम सिंपल फ्रूट शुरू किए थे। सिंपल फ्रूट में ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट में तीन फ्रूट हम बता दिए थे। डहिसेंट में आपका लेग्यूम, फॉलिकल और सिलिकुआ, ये तीन हो गया था। तीन क्यों सिलिकुआ तक हो गया था बेटा? चलिए हो गया। चलिए डॉक्टर ऋचा सिंह खुश रही बेटा जी। तो सिलिकुआ तक हो गया था बिल्कुल। अब आगे देखिए क्या है नेक्स्ट इसमें आपका जो चौथे नंबर का फ्रूट है पिछले क्लास से, वो आपका है सिलिकुआ। सिलिकुआ क्या कहते हैं इसको? लाइक सिलिकुआ हो गया था, एक मिनट, सिलिकुआ हो गया है। सिलिक्यूला, सिलिक्यूला क्या देखिए, like siliqua, like siliqua, like siliqua but Like Siliqua but its breadth and length, length are equal, equal. ये सिलिक्वा के समान है बेटा। इसका मतलब हुआ develop from bicarpellary syncarpous superior ovary, ovary has parietal placentation. Like Siliqua लिखने का मतलब ये है, लेकिन कुछ तो अंतर होगा बेटा जी, नहीं तो फिर ये क्यों सिलिक्यूला होगा। तो like Siliqua but its breadth, चौड़ाई और लंबाई लगभग बराबर होती है। तो like Siliqua but its breadth and length are equal. और ये देख लीजिए एग्जाम्पल में क्या क्या है, दो एग्जाम्पल यहाँ है। एक आपका है आइब्रिस अमारा, आइब्रिस अमारा, आइब्रिस अमारा, ये कैंडी टफ्ट है बेटा, कैंडी टफ्ट, कैंडी टफ्ट है। दूसरा इसमें है आपका कैप्सेला, कैप्सेला बरसा, कैप्सेला बरसा पैस्टोरिस, पैस्टोरिस, कैप्सेला बरसा पैस्टोरिस। इसको बेटा शेफर्ड पर्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? Shepherd purse, S H E P H E R D apostrophe S, purse. Actually इसका जो फ्रूट होता बेटा वो ट्रायंगुलर शेप होता और फ्लैट होता है। इसका फ्रूट कैसा होता? फ्लैट और ट्रायंगुलर शेप, तो लगता है कि पर्स है ये, लाइक पर्स, तो इसीलिए इसको शेफर्ड पर्स कहते हैं, शेफर्ड पर्स कहते हैं। फैमिली क्रूसीफेरी के मेंबर हैं, दोनों किसके मेंबर हैं? फैमिली क्रूसीफेरी के मेंबर हैं, फैमिली क्रूसीफेरी के मेंबर हैं बेटा जी। और नया नाम क्या है? ब्रैसिकेसी है, ब्रैसिकेसी। तो ये क्या हो गया? Siliqua like Siliqua but its breadth and length are equal. Iberis amara, candy tuft हो गया बेटा, Capsella bursa pastoris, shepherd purse, shepherd purse हो गया। दोनों की फैमिली क्या है?
क्रूसीफेरी, नया नाम क्या है? ब्रैसिकेसी। आपको पता है बेटा जी, क्रूसीफेरी फैमिली में दो प्रकार के फ्रूट पाए जाते हैं, एक आपका सिलिकुआ होता है, दूसरा सिलिक्यूला होता है। ज़्यादातर मेंबर में सिलिक्यूला होता है, कुछ मेंबर में सिलिक्यूला होता है। जैसे मैंने ये दो मेंबर लिख दिया, ब्रेसिकेसी, न्यू नेम ब्रेसिकेसी। चलिए हो गया, आराधना कुमारी जी डन हो गया। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट जो आपका पांचवें नंबर का फ्रूट है, इसमें कैप्सूल है। कैप्सूल क्या देखिए, develop from, develop from multicarpellary, multicarpellary, develop from, develop from multicarpellary, develop from multicarpellary syncarpous, syncarpous superior ovary, superior ovary and sometimes, and sometimes from inferior ovary, inferior ovary. So develops from multicarpellary syncarpous superior ovary and sometimes from inferior ovary. Example देखिए क्या इसमें है आपका, इसमें है गॉस्पियम स्पेसीज, गॉस्पियम स्पेसीज। ये क्या है देखिए, कॉटन है, कॉटन। इसके अलावा दूसरा क्या देखिए, Abelmoschus, Abelmoschus esculentus, Abel, Abelmoschus esculentus. Gossypium species cotton हो गया, Abelmoschus esculentus. Synonym Hibiscus, Hibiscus esculentus, esculentus.
इसे क्या कहते हैं बेटा जी? लेडीज फिंगर कहते हैं, लेडीज फिंगर कहते हैं, लेडीज फिंगर इसको कहते हैं, लेडीज फिंगर, या इसको क्या कहते हैं? ओकरा कहते हैं, ओ के आर ए, या इसको क्या कहते हैं? भिंडी भी कहते हैं, भिंडी। तो गॉसिपियम स्पेसीज कॉटन हो गया, ए बेलमास्कस एस्कुलेंटस सिनोनिम हिबिस्कस एस्कुलेंटस, इसको लेडीज फिंगर कहते हैं, ओकरा भी कहते हैं, भिंडी भी कहते हैं, भिंडी भी कहते हैं। ओकरा और भिंडी मालवेसी फैमिली का मेंबर है, दोनों मेंबर मालवेसी के हैं। चलिए, दोनों मेंबर किसके बेटा? मालवेसी के हैं। अब वीडियो लाइक कर दीजिए बेटा जी, जो लोग जुड़े हुए हैं लाइव, ये लाइव क्लास में आपकी जिम्मेदारी होती पब्लिक क्लास में बेटा जी कि लाइक भी करना है बिल्कुल। विद्यालोक कितने स्लाइड हो गए हैं सर? अभी तीसरी स्लाइड है बेटा, ये तीसरी स्लाइड है, ये तीसरी स्लाइड है। चलिए डन बोल दीजिएगा, डन हो गया। भूपेंद्र शुक्ला जी कह रहे सर डन हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, मतलब दो ही स्लाइड है, एक तो ऐड वाली थी। अब दो एग्जाम्पल और इसमें है बेटा जी, इसमें दो एग्जाम्पल और हैं, लिख लीजिएगा। एक है आपका पपावर, पपावर सोमनीफेरम, सोमनीफेरम, पपावर सोमनीफेरम, पपावर सोमनीफेरम, और दूसरा जो इसका है आपका आर्जीमोन, आर्जीमोन मैक्सिकाना, मैक्सिकाना। ये आपको पता है, इसे पॉपी भी कहते हैं और ओपियम भी कहते हैं। ये पपावर सोमनीफेरम बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा जी। इसमें एक अल्कलॉइड पाया जाता है जिसका नाम मॉर्फिन, हमने कहा भी था, बताया भी था, सुन भी लीजिए। An alkaloid known as morphine obtained from dried latex of unripe capsule of Papaver somniferum of the family Papaveraceae. ये दोनों, ये पपावरेसी याद रखिएगा, पपावरेसी, पपावरेसी फैमिली बिल्कुल।
ये मैं दोनों में पेराइटल प्लेसेंटेशन होता बेटा। इसके पहले कॉटन और आपने देखा था लेडीज फिंगर, वहाँ एक्जाइल प्लेसेंटेशन था। इन दोनों में पेराइटल प्लेसेंटेशन है क्योंकि ये दोनों पापावरेसी के मेंबर हैं। आर्जिमोन मैक्सिकाना भी पापावरेसी का मेंबर है, पापावरेसी का मेंबर है। Dried latex of unripe capsule, बिल्कुल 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 अनरिप कैप्सूल, मोहित जी बिल्कुल सही बात है। अनरिप कैप्सूल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये बना हुआ है, अनरिप fruit या अनरिप कैप्सूल। चलिए अब इसके बाद आपका जो नेक्स्ट fruit होता है वो है आपका डहिसेंट के बाद इनडहिसेंट है। देखिए इनडहिसेंट, इनडहिसेंट में सबसे पहले है एकीन, पहला है एकीन, पहला है इसमें एकीन। क्या देखिए achene develop from, develop from monocarpellary, monocarpellary, develop from monocarpellary superior ovary, superior ovary, develop from monocarpellary superior ovary. Achene fruit का नाम क्या है? Achene, develop from monocarpellary superior ovary. Solanaceae, Malvaceae, Liliaceae, axile placenta, बिल्कुल सही बात है। आरती राजपूत बिल्कुल सही कह रही हैं बेटा जी, इसमें दो राय नहीं, आप बिल्कुल सही कर रही हैं। चलिए बिल्कुल क्लीमेटिस एंड नार्वेलिया हो गया। अब आगे देखिए क्या है इसमें, one seeded, one seeded and pericarp, pericarp free, free, one seeded and pericarp free from seed coat, free from seed coat, one seeded and pericarp free from seed coat. और एग्जाम्पल लिखिएगा क्या हो जाएगा इसमें आपका, क्लीमेटिस है, क्लीमेटिस, और दूसरा है नार्वेलिया, क्लीमेटिस एंड नार्वेलिया।
क्लिमेटिस एंड नारवेलिया ये एग्जाम्पल हैं। आइए दोनों की फैमिली देखिए, डॉक्टर ऋचा सिंह ने पहले ही बता दिया कि फैमिली क्या है, रैननकुलेसी। तो क्लिमेटिस और नारवेलिया एग्जाम्पल हैं। और फैमिली क्या है, देखिए फैमिली रैननकुलेसी, रैननकुलेसी। ये एकीन से एक सवाल बेटा जी अब की बार आया हुआ था, दो से तीन सवाल fruit, दो सवाल fruit से थे यूपीएचएससी में। यूपीएचएससी जो विज्ञापन संख्या पचास था बेटा, उसमें दो या तीन सवाल, दो सवाल तो मुझे याद है fruit से हैं, एक ये है, एक मैं आगे अभी बता रहा हूँ कि क्या है। तो ये था, मतलब कुल सत्तर सवाल थे बेटा जी, जिसमें एंजियोस्पर्म से ही दस से पंद्रह सवाल आए थे। इतना इंपॉर्टेंट ये है, याद रखिएगा। एंजियोस्पर्म सत्तर सवाल में अगर दस पंद्रह सवाल आ रहे हैं तो बहुत बड़ा पोर्शन ये कवर कर रहा है, ठीक है। रैननकुलेसी। तो और जानते हैं, एक चीज़ और जानते रहेगा जो है कि जो एकीन होता है वो mostly found in the form of etaerio. एक पॉइंट और लिखिएगा, achene, achene mostly, mostly found in the, in the form of, in the form of etaerio, in the form of etaerio. Achene जो है मोस्टली किस फॉर्म में पाए जाते हैं, इटीरियो के फॉर्म में पाए जाते हैं। तो mostly found in the form of etaerio. Important है बेटा, इंपॉर्टेंट, अभिषेक सिंह जी इंपॉर्टेंट है, इटीरियो ऑफ एकीन, बिल्कुल इटीरियो के फॉर्म में मोस्टली ये पाए जाते हैं। चलिए डन बोल दीजिए तो आगे बढ़ा जाए। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए डन बोल दीजिए, डन बोलिए। बिल्कुल मधुबाला जी ने बता दिया कि सर हो गया है। अब इसके बाद देखिए जो दूसरा इसमें है वो नंबर टू कैरियोप्सिस। कैरियोप्सिस, ये इनडेहिसेंट है, बिल्कुल सही बात है। कैरियोप्सिस क्या देखे, develop from, develops from monocarpellary, monocarpellary, develop from monocarpellary superior ovary, superior ovary, develop from monocarpellary superior ovary. आगे क्या देखे, one seeded, one seeded and pericarp, pericarp fused, one seeded, दो से तीन, मुझे याद आ रहा बेटा जी, मैं कंफर्म कर दूंगा, मुझे याद आ रहा कि शायद तीन सवाल आए थे यूपीएचएससी में, तीन सवाल फ्रूट से आ गए थे, फ्रूट से यूपीएचएससी में तीन आ रहे थे, मुझे याद आ रहा तीन सवाल आया था, दो नहीं तीन सवाल आया था इससे यूपीएचएससी में। तो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये फ्रूट, जहां से आपके तीन सवाल आए थे, ठीक है, तीन आए थे बेटा, मतलब तीन सवाल आ गया था फ्रूट से यूपीएचएससी में। तो ये कितनी बड़ी बात है, कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तीन सवाल बहुत मतलब रखता है बेटा, एक सवाल का मतलब होता है, ये तो तीन सवाल है। One seeded and pericarp fused with, fused with seed coat. बाकी सब जगह फ्री होता है बेटा, यही फ्यूज्ड होता है, फ्यूज्ड, क्योंकि इसके पहले आप देखेंगे तो फ्री था, फ्री था, ये देखिए फ्री था, यहां क्या हो गया, फ्यूज्ड हो गया। One seeded and pericarp fused with seed coat. Pericarp इसको कहते हैं, फ्रूट वाल को पेरिकार्प कहते हैं, और सीड कोट तो आप जानते ही हैं। वन सीडेड, चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी। आगे बढ़ते हैं, तीसरी पॉइंट देखिए क्या है यहां, ovary, ovary has basal, basal placentation, ovary has basal placentation. और आपको पता है जो कैरियोप्सिस फ्रूट होता है बेटा, वो एक फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फ्रूट होता है जिसका नाम है ग्रेमिनी, जिसको कहते हैं Poaceae, Gramineae, Poaceae, also known as grass family.
एक पॉइंट जरूर याद रखिएगा, ये वन सीडेड फ्रूट है, याद रखिएगा। और pericarp fused with seed coat, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। आगे लिखिए क्या है, caryopsis, caryopsis is the, is the characteristic, characteristic, caryopsis the characteristic fruit, fruit of the family, of the family, caryopsis is the characteristic fruit of the family Gramineae, Gramineae, नया नाम पोएसी, नया नाम Poaceae. Caryopsis is the characteristic fruit of the family Gramineae, नया नाम पोएसी, नया नाम पोएसी। कुछ मेंबर का नाम लिखना है तो आप लिख लीजिए, कुछ एग्जाम्पल इनके हैं जहाँ पाया जाता है। वीट लिख दीजिए, राइस लिख लीजिए, मेज लिख लीजिए और बार्ली लिख लीजिए, barley, wheat, rice, maize, barley, caryopsis, caryopsis. चलिए बहुत बढ़िया। बेसल प्लेसेंटेशन, बिल्कुल हो गया। तो ये तो हो गया आपका कैरियोप्सिस। अगला जो फ्रूट है घास परिवार, बिल्कुल सही बात है आराधना कुमार जी, घास परिवार। शैलेंद्र यादव, राइस मेज बार्ली, सही बात है, सही बात है। चलिए तो अगला हम जो फ्रूट की तरफ चल रहे हैं उसका नाम क्या है? उसका नाम सिपसेला है। उसका नाम क्या है? सिपसेला। तीसरे नंबर पर है सिपसेला, सिपसेला। याद रखिएगा बेटा जी, अगर कैप्सेला पूछेगा तो एक मेंबर है फैमिली क्रूसीफेरी का, सिपसेला पूछेगा तो एक फ्रूट है, a type of fruit, indehiscent fruit, dry fruit में आता है। तो सिपसेला और कैप्सेला में कंफ्यूज मत होइएगा, ये कंफ्यूजिंग पॉइंट है जो आपको कंफ्यूज कर सकती है। सिपसेला देखिए, Develops from, develops from bicarpellary, bicarpellary, develops from bicarpellary, develop from bicarpellary syncarpous, syncarpous, develops from bicarpellary syncarpous inferior ovary, inferior ovary. याद रखिएगा जब इंफीरियर ओवरी होगी तो फ्लावर एपिगाइनस होता है, फ्लावर एपिगाइनस होता है, इंफीरियर ओवरी होता है, फ्लावर एपिगाइनस होता है, सिप्सेला, याद रखिएगा। चलिए, तो develop from bicarpellary syncarpous inferior ovary, ovary has basal placentation, basal placentation, ovary has basal placentation, ovary has basal placentation, develop from bicarpellary syncarpous inferior ovary, ovary has basal placentation, basal placentation. और आगे देखिए, one seeded, one seeded and pericarp, pericarp free, one seeded and pericarp free from seed coat, seed coat, one seeded and pericarp free from seed coat. यहां भी देखिए फ्री हो गया, one seeded and pericarp free from seed coat. बिल्कुल जूही श्रीवास्तव जी के पैपस इज प्रेजेंट, बिल्कुल सही बेटा जी। अब अपने तैयारी को देखिए, जब इतने जवाब आप दे रहे हैं आप लोग, तो आप तैयारी को देखिए कि आपकी तैयारी किस लेवल पर है, किस लेवल पर आपकी तैयारी पहुंच गई है। आप खुद, आप खुद उसको देखिए, आत्ममंथन करिए कि आप कहाँ खड़े हैं। मेरे समझ से आप बहुत आगे खड़े हैं, मेरे समझ से बहुत आगे आप खड़े हैं, बस वैकेंसी का इंतजार है। चलिए ये हो गया आपका, तो ये तीन पॉइंट हो गया। मैं अगले पेज पर चल रहा हूँ, डन बोल दीजिए। ये मधुबाला जी कहीं सर डन हो गया, बिल्कुल। आगे देखिए क्या है जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो क्या है? पैपस। पैपस, ये पैपस क्या होता है? ब्रैकेट में लिखिएगा इक्वल टू करके hairy calyx, hairy calyx attach to the fruit, attach, attach to the fruit, attach to the fruit. Pappus hairy calyx attach to the fruit. आगे देखिए क्या है, pappus, pappus help in, help in parachute, parachute, pappus help in parachute mechanism, pappus help in parachute mechanism for the, for the dispersal, for the dispersal of fruit, for the dispersal of fruit by wind, by wind. Pappus help in parachute mechanism for the dispersal of fruit by wind. Parachute mechanism. Pappus help in parachute mechanism for the dispersal of fruit by wind. Yash Dikshit, मैं तो बुक से देखकर लिख देता हूं। चलिए, अब बुक में इतना आसान नहीं दिया रहेगा ना बेटा जी। यश दीक्षित, ये तो मेरी तो एकदम सिंपल भाषा है ना, उतना आसान बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए नोट्स बुक से ही देख, मेरा ही नोट्स लिखिए बेटा जी, आपको बहुत मदद मिलेगी, आपको बहुत मदद मिलेगी बेटा। ठीक है, pappus help in parachute mechanism for the dispersal of fruit by wind. और देखिए क्या है, cypsela, cypsela is the, is the characteristic, cypsela is the characteristic fruit, cypsela is the characteristic fruit of the family, Cypsela is the characteristic fruit of the family, Cypsela is the characteristic fruit of the family Compositae, Compositae. नया नाम एस्टेरेसी, एस्टेरेसी। आपको पता है बेटा जी, इसका जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो कैपिचुलम और हेड होता है। आपको पता है कि capitulum और head most advance type of inflorescence होता है। आपको पता है कि कंपोजिटी, जिसका नया, नया नाम एस्टेरेसी है, वो लार्जेस्ट फैमिली एंजियोस्पर्म की है और लार्जेस्ट फैमिली डाइकॉटिलिडांस की है। आपको पता है एंजियोस्पर्म में डाइकॉट और मोनोकॉट होता है। मोनोकॉट ज़्यादा एडवांस होता है, डाइकॉट प्रिमिटिव होता है, ये आपको पता है। कंपोजिटी कुछ मेंबर अगर आपको लिखना है दो तो ज़रूर लिख लीजिए। क्या? सनफ्लावर, सनफ्लावर और marigold, marigold, sunflower and marigold. Cypsela is the characteristic fruit of the family Compositae, Asteraceae. Sunflower और marigold, sunflower and marigold. बिल्कुल यस दीक्षित जी, आप मेरा नोट्स बनाएंगे, फायदे में रहेंगे बेटा जी, फायदे में रहेंगे, क्योंकि वो ये बिल्कुल सिंपल नोट है और इसमें बहुत चीज़ें हैं, बहुत ही सिंपल नोट्स। बिल्कुल खुशबू उमर, खुशबू बेटा जी सबको पता ही है, बहुत जानकारी है बच्चों को, मेरे, मेरे जो विद्यार्थी हैं उनको सब पता है। एस्टर एंड डहेलिया भी है, बिल्कुल सही बात है। तो इट सनफ्लावर आपको पता है, सनफ्लावर हेलियंथस एनस, और आपको पता है मेरीगोल्ड टैजिटस इरेक्टा, टैजिटस इरेक्टा, ये आपको पता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तीसरा हो गया सिप्सेला। चौथे नंबर पे इसमें देखिए क्या है आपका, नट है। क्या है? नट है। ये क्या होता है देखिए, develop from, develop from bicarpellary, bicarpellary, develop from bicarpellary और मल्टीकार्पेलरी, और मल्टीकार्पेलरी, बाईकार्पेलरी और मल्टीकार्पेलरी सिनकार्पस, सिनकार्पस। तो डेवलप फ्रॉम बाईकार्पेलरी सिन और multicarpellary syncarpous superior ovary, superior ovary, superior ovary. Develop from bicarpellary और मल्टीकार्पेलरी सिनकार्पस सुपीरियर ओवरी।
One seeded, one seeded and pericarp, pericarp becomes, becomes one seeded and pericarp becomes hard and stony. One seeded and pericarp becomes hard and stony. One seeded and pericarp becomes hard and stony. एक सीड का होता है। आपको पता है बेटा जी, ये जो इनडेहिसेंट फ्रूट पांच प्रकार के होते हैं, पांचों बेटा सिंगल सीडेड फ्रूट होते हैं, वन सीडेड फ्रूट होते हैं। ये भी एक पॉइंट है जिसको आप याद कर सकते हैं, तो आप कर सकते हैं। बिल्कुल बेटा जी, बिल्कुल साथ जुड़ने का बहुत ही फायदा होता है और निश्चित रूप से जुड़े रहेंगे, बार बार देखेंगे, बार बार देखेंगे तो आपका फायदा ही होगा। One seeded and pericarp becomes hard and stony. हो गया, बिल्कुल। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या है इसमें। इसमें देखिए आपका जो एग्जाम्पल है वो क्या है आपका, इसमें है Anacardium, Anacardium, Anacardium occidentale, occidentale, Anacardium occidentale, इसे कैस्यू नट कहते हैं, कैस्यू नट, हिंदी में इसको काजू कहते हैं बेटा, काजू, जो आप काजू खाते हैं ना वही कैस्यू नट। और देखिए दूसरी चीज क्या इसकी है, cotyledons, cotyledons and fleshy pedicel, fleshy pedicel, cotyledons and fleshy pedicels are edible, खाया जाता है। और ये क्या है देखिए, ये फॉल्स फ्रूट है बेटा, ये क्या है? फॉल्स Fruit है, फॉल्स Fruit का एग्जाम्पल है। दूसरा इसमें है आपका लीची, लीची चाइनेंसिस, लीची चाइनेंसिस। नेक्स्ट डे मैं जब आऊंगा बेटा जी तो जो यूपीएचएससी, यूपीएचएससी का जो पेपर में तीन Fruit के सवाल थे वो तीनों मैं लेके आऊंगा। अब बता दूंगा, देखिए थे तीन सवाल आए थे और ये बहुत बड़ी बात है कि किसी से तीन सवाल आ जाएं, तो मैं वो लेके आऊँगा और फिर इस टॉपिक का आपको इम्पोर्टेंस पता चलेगा कि कितना इम्पोर्टेंस इसका है। लीची चाइनेंसिस, आ, लीची चाइनेंसिस ये लीची है बेटा जी, और इसका क्या होता है? Fleshy, fleshy aril edible, fleshy aril edible. अगर केवल एरिल है बेटा तब भी आप लगा लेंगे, अगर फ्लैसी नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि एरिल फ्लैसी होता ही है, तो फ्लैसी एरिल खाया जाता है। और ये नेटिव ऑफ चाइना है। नेटिव मतलब ओरिजिन प्लेस, मतलब लीची का जो ओरिजिन प्लेस है वो क्या है? चाइना है। तो आगे एक पॉइंट और लिख देंगे, क्या? Native of, native of China, native of China. Litchi chinensis, fleshy aril edible, native of China, native of China. बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं बेटा जी। तो ये litchi chinensis, fleshy aril edible, native of China, Anacardium occidentale. एक बार मैं देख रहा था केबीसी कौन बनेगा करोड़पति, तो उसमें ये सवाल पूछा गया था, अमिताभ बच्चन जी ने पूछा था जो वहाँ पहुँचा था हॉट सीट पर कि लीची किस देश का नेटिव Fruit है। उसमें कई नाम था, चाइना भी था, इथोपिया भी था, अफगानिस्तान भी था, इस तरह से था। लेकिन जो वहाँ हॉट सीट पर बैठा था उसको पता नहीं था, वो गेस कर रहा था। वो साढ़े बारह लाख रुपया जीत चुका था, पच्चीस लाख के लिए सवाल था, लेकिन जो गेस कर रहा था तो गलत गेस कर रहा था। धड़-, धड़कन मेरी बढ़ी हुई थी।
क्योंकि अगर गलत कर देता तो सीधे वो 320 पर चला आता, 3,20,000 पर चला आता। तो मैं नहीं चाहता था उसका इतना बड़ा नुकसान हो, लेकिन मैं कर भी क्या कर सकता था, मैं तो केवल मना रहा था कि अरे तुम क्विट कर जा, क्विट कर जा, लेकिन लास्ट में उसको सद्बुद्धि भी आ गई, क्विट कर गया वो। तो ये था लीची चाइनेंसिस। बिल्कुल सही बात है, हो गया, बिल्कुल 3,20,000 हो गया। आगे देखिए क्या है आपका जो नेक्स्ट है वो फ्रूट है समारा। पांचवें नंबर पर समारा है। समारा develops from, develops from bicarpellary, bicarpellary, develop from bicarpellary syncarpous, develop from bicarpellary syncarpous superior ovary, superior ovary, develop from bicarpellary syncarpous superior ovary. और देखिए क्या है ये, one seeded, one seeded and one seeded and pericarp, pericarp becomes one seeded and pericarp becomes flat, becomes flat like a wing, like a wing. One seeded and pericarp become flat like a wing. एक विंग, एक पंख है तो समारा है, दो पंख हैं तो डबल समारा है। एक पंख है तो समारा है, दो पंख है तो डबल समारा है। बिल्कुल सही बात है, लाइक ए विंग। कितनी अच्छी तैयारी है, शानदार। जितनी भी मैं तारीफ करूं कम है बेटा जी। इतने अच्छे बच्चे, अब मैं क्या बताऊं, ऑफलाइन में भी इतने अच्छे बच्चे नहीं मिलते जितने अच्छे आप हैं, जितना अच्छा परफॉर्मेंस आपका है। इतने अच्छे बच्चे ऑफलाइन अगर कहीं चलाया जा तब भी मुझे नहीं मिलते हैं। ऑफलाइन में भी जितना, अ, आपका परफॉर्मेंस, जितना आपका रिस्पांस ऑनलाइन में है, तो बहुत ही शानदार। चलिए तो ये हो गया। और देखिए क्या इसमें है, एग्जाम्पल है, Holoptelea indica, Holoptelea, Holoptelea indica, Holoptelea indica. और दूसरा क्या है? डायोस्कोरिया, डायोस्कोरिया। और होलोप्टेलिया इंडिका इसको चिलबिल कहते हैं, चिलबिल। अब प्रयागराज में चिलबिल के बहुत प्लांट मिलते हैं बेटा जी, प्रयागराज में चिलबिल के बहुत प्लांट हैं, होलोप्टेलिया इंडिका। <laughs> प्रेमा जी आप भी बहुत अच्छे हैं सर, ऑफलाइन में न मिलते इतने अच्छे सर, ऑफलाइन में सर लोग मारते हैं। तो बहुत ही बढ़िया बेटा जी, बहुत शानदार। मैं, मैं अच्छा हूँ चाहे मैं नहीं हूँ, लेकिन बेटा जी आप लोग बहुत अच्छे हैं। आप लोगों की मैं जितनी तारीफ करूँ, क्योंकि जिस तरह से आपका रेस्पॉन्स है, जिस तरह से आपका परफॉर्मेंस है, निश्चित रूप से बहुत मन को शांति देता है, बहुत सुख देता है कि हमारे बच्चे इतना अच्छा कर रहे हैं, हमारे बच्चे इतना अच्छा कर रहे हैं, उम्मीद से ज़्यादा अच्छे। बहुत बढ़िया। चलिए चलिए, <laughs> बहुत बढ़िया। चलिए, तो होलोप्टेलिया इंडिका, चिलबिल, डायोस्कोरिया, इस बैच को बढ़ाने के लिए देखिए बेटा जी, आजकल मेरे पास तो इस दिन आठ घंटे क्लास ऑलरेडी होती है, ये नवा घंटा मैं पढ़ाता हूँ, पाँच से छः जो डेली मैं छः से सात डेली आ रहा हूँ बेटा, कि अगर किसी को कभी नीड हो assistant professor की तैयारी करने के लिए तो वो मुझसे जुड़ जाता, जुड़ सकता है, जुड़ सकता है। इसलिए मैं इतने वीडियो डाल रहा हूँ। आज मेरा आठवां वीडियो है, तीन पॉलिनेशन पर, दो इन्फ्लोरेसेंस पर, और दो आपका ये हो गया fruit पर, एक इंट्रोडक्शन से रिलेटेड था।
आठवां वीडियो है। ये चलता रहेगा, कम से कम बीस वीडियो तक मैं डालूंगा, ताकि कभी कोई सर्च करे assistantprofessor botany के लिए किसी यहाँ जीडीसी, यूपीएचएससी या किसी भी दूसरे स्टेट के लिए, तो उसको सुमंत सर कहीं न कहीं दिख जाएं। और केवल बातों से न दिखें, कंटेंट से दिखें कि सुमंत सर ने जो पढ़ाया है वो कंटेंट कितना बेनिफिशियल है। इसलिए मैं केवल बातें नहीं करता बेटा जी, मैं सीधे एक दिन बात करके सीधे मैं कंटेंट पर आ गया कि जब भी आप पलटें कंटेंट को तो आपको लगे कि कंटेंट बिल्कुल लाभदायक है। चलिए, बिल्कुल हरिभान जी, बिल्कुल बेटा जी, चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया होलोप्टेलिया इंडिका, चिलबिल और डायस्कोरिया। तो ये पांच आपके देखिए पांच किस्में हो गए थे डहिसेंट में, अब पांच किस्में हो गए इनडेहिसेंट में। जो फ्रूट फटता है, डहिस करता है, डहिसेंट, जो नहीं फटता इनडेहिसेंट। अब जो फ्रूट टूटता है उसको साइजोकार्पिक कहते हैं या स्प्लिटिंग। तो आगे क्या है, साइजोकार्पिक, साइजोकार्पिक ऑब्लिक करके स्प्लिटिंग, स्प्लिटिंग। साइजोकार्पिक और स्प्लिटिंग में जो पहला है लोमेंटम है, लोमेंटम, लोमेंटम। देखिए फ्रूट लोमेंटम कैसा होता है, ये फ्रूट ऐसे होता है, ये फ्रूट ऐसे होता है, ये फ्रूट ऐसे होता है। ये देखेंगे तो आपको याद आ जाएगी बबूल का भी फ्रूट याद आ जाएगा, इमली का भी फ्रूट याद आ जाएगा, और आपको क्या याद आ जाएगा, याद है, और आपको याद आ जाएगा मूंगफली, ग्राउंडनट। लोमेंटम की कहानी मैंने बताई आपको। एक बार ट्रेन में एक महिला जो थी वो यात्रा कर रही थी अपने एक छोटे से बच्चे के साथ जो चार पाँच साल का था। तभी उसमें एक मूंगफली बेचने वाला चढ़ गया। बच्चे ने कहा मम्मी, बच्चे ने कुछ नहीं मांगा, बच्चे ने कहा मम्मी। अब मम्मी कहने के बाद उसने उंगली उस मूंगफली बेचने वाले की तरफ दिखा दी। और फिर मम्मी ने कुछ नहीं कहा, मम्मी ने अपने पर्स से दस रुपये का नोट निकाला और मूंगफली वाले को पकड़ा दे, पकड़ाया, कहा भैया लो भैया।
अब उसने क्या किया, उसने भी कुछ नहीं बोला। उसने क्या कहा, उसने क्या किया कि एक कागज का खोखा निकाला और उसमें मूंगफली भरा, अब भर करके मैडम को पकड़ाया, कहा लो मैडम, लो मैडम। कब लोमेंटम हो गया पता ही नहीं चला, लो मैडम कब लोमेंटम हो गया पता नहीं चला। तीन लोग थे, कोई नहीं बोला, न बच्चा ने बोला, न मम्मी ने बोला, न उस मूंगफली बेचने वाले ने कहा। तो लो मैडम, लो मैडम से कब लोमेंटम हो गया किसी को पता तक नहीं चला। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। तो लोमेंटम, तो आगे बढ़ते हैं, क्या हो गया ये देखिए, lomentum develops from, develops from, develop from monocarpellary, monocarpellary superior ovary, develop from monocarpellary superior, superior ovary, develop from monocarpellary superior ovary, develop from monocarpellary superior ovary. और आगे लिखिएगा क्या है ये देखिए आपका ovary has, ovary has marginal, marginal placentation, ovary has marginal placentation, ovary has marginal placentation. चलिए बहुत बढ़िया, टच मी not भी आ गया। चलिए अच्छा अच्छा, हाँ सही बात है, आज खुशबू उमर के साथ साथ खुशबू गौतम भी आ गई। खुशबू उमर तो डेली ही रहती हैं, बहुत ही एक्टिव फॉर्म में रहती हैं, खुशबू गौतम भी आ गई, ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, खुशबू गौतम भी आ गई, ये तो मैंने देखा ही नहीं। चलिए तो बहुत अच्छी बात है ये। तो आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल देखिए क्या है इस फ्रूट का, इसमें है example Arachis hypogaea, Arachis hypogaea, Arachis hypogaea, इसे ग्राउंड नट, ग्राउंड नट या पीनट कहते हैं, पीनट। जो सब देखिए, जब भी आप इंटरव्यू यूपीएचएससी या जीडीसी का इंटरव्यू देने जाते हैं तो वहां पढ़ाने के लिए सबसे कहा जाता बेटा जी, जब आप जाएंगे वहां यूपीएचएससी में इंटरव्यू देने के लिए या जीटीसी में, तो पढ़ाने के लिए सबसे कहा जाएगा। तो आप उसी टॉपिक को शुरू करिए जिसके पास आपके, जिसके लिए, जिसके बारे में आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा जानते हैं कि वो आप फंसे नहीं। तो जैसे अगर आप पॉलिनेशन पढ़ाते हैं बेटा जी, तो फिर आपको ये भी तैयार रखना होगा कि अगर पॉलिनेशन आ गया तो फ्रूट भी आपका तैयार है, आपका इन्फ्लोरेसेंस भी तैयार है, आपका फ्लावर भी तैयार है, मतलब पूरी मॉर्फोलॉजी और एम्ब्रियोलॉजी आपकी बहुत ज़बरदस्त तैयार है, क्योंकि ये पूरा इंटरव्यू आपका इसी में घूम जाएगा, मॉर्फोलॉजी, टेक्सोनॉमी और एम्ब्रियोलॉजी में। तो आपको ये प्रिपेयर होना होगा कि कौन सा टॉपिक आप पढ़ाने के लिए जब कहा जाए तो आप उसके बारे में अच्छा ज्ञान, ये नहीं कि आप टॉपिक पढ़ाना शुरू किए फंस गए और कम ज्ञान है, तो ये मत करिएगा। तो एंजियोस्पर्म के टॉपिक शुरू करने में आपका ज़्यादा हित रहेगा, क्योंकि आपके पास ज़्यादा ज्ञान हो गया है, इसका पता, इसका अंदाज़ा मुझे हो गया कि आपके पास बहुत ज्ञान है। तो याद रखिएगा, जब भी यूपीएससी या जीडीसी में जाएंगे तो पढ़ाना तो पड़ेगा ही। तो चलिए हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब पीजीटी में, टीजीटी में वो कभी वो डिपेंड करता है कि पढ़ाते पढ़वाते हैं कि नहीं पढ़वाते हैं, ये डिपेंड होता है। और टीजीटी में तो अब इंटरव्यू है ही नहीं, पीजीटी में वो कभी किसी से पढ़वाते हैं कभी नहीं पढ़वाते। जैसे पीजीटी का तीन तीन इंटरव्यू मैंने दिया था, मुझसे किसी में नहीं पढ़वाया गया। लेकिन इसमें जो यूपीएचएससी का जब मैं इंटरव्यू दिया तो मुझसे पढ़वाया गया, तो मैंने पॉलिनेशन ही पढ़ाया था उनको। तो जब पॉलिनेशन पढ़ाएंगे तो बड़े दूर तक वो बात जाती है, तो ये चीज़ को ध्यान दीजिएगा। हो गया, चलिए। तो ग्राउंड नट या पी नट इसे कहते हैं, अरेचिस हाइपोजिया, ग्राउंड नट या पी नट। इसको जियो, इसको क्या कहते हैं, जियोकार्पिक फ्रूट भी कहते हैं, जियोकार्पिक फ्रूट, क्योंकि जमीन के अंदर आता है, जियोकार्पिक फ्रूट कहते हैं।
और आगे देखिए, अगर ये पूछा जाएगा ये ग्राउंड नट या पी नट, ये ट्रू नट है कि फॉल्स नट है, ऐसे भी सवाल बनते हैं कि ये ट्रू नट है कि फॉल्स नट है, तो आप कहिएगा फॉल्स नट है, क्योंकि ये तो लोमेंटम है, ये ट्रू नट कहाँ है? ट्रू नट तो नट आपने देखा था जहां एनाकॉर्डियम ऑक्सीडेंटेल था, कैस्यू नट और लीची थी, वो ट्रू नट है, ये ट्रू नट नहीं है। ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ये भी ध्यान दीजिएगा। <laughs> चलिए इस चीज को ध्यान दीजिएगा। दूसरी चीज देखिए क्या इसमें है आपका, acacia arabica, acacia arabica, acacia arabica, ये बबूल है, बबूल। इसके बाद देखिए इसमें क्या है आपका, मिमोसा पुडिका, मिमोसा पुडिका, ये क्या है, touch me not, touch touch me not, या इसको कहते हैं sensitive plant, sensitive plant, touch me not, और इसको कहते हैं सेंसिटिव प्लांट। मिमोसा पुडिका, छुई मुई, लाजवंती, आपको पता है छुई मुई है, लाजवंती है, आपको पता है इसमें एक प्रकार का प्लांट मूवमेंट होता है जिसको कहते हैं सिस्मोनैस्टी। इसके अलावा इसमें आपका है इमली, क्या कहते हैं, Tamarindus indica, Tamarindus, Tamarindus indica, ये टैमरिंड है, टैमरिंडस इंडिका, ये क्या है, टैमरिंड है, टैमरिंड, टैमरिंड इमली। जानते हैं इसमें टार्टारिक एसिड होती है, टार्टारिक एसिड होती है। मिमोसेसी फैमिली का मेंबर है, बिल्कुल सही बात है। बबूल बबूल पैसे वसूल, बिल्कुल मोहित जी, मैं कहने वाला था लेकिन मेरे पास टाइम कम होता है क्योंकि ये क्लास एक घंटे की होती है, कब खत्म हो जाती पता नहीं चलता। ये क्लास एक घंटे की होती है केवल, अब वो कब खत्म होती मुझे पता नहीं चलता, इसलिए मैंने बबूल बबूल पैसे वसूल नहीं कहा, वो आप ही ने कह दिया आखिर में, ये बबूल बबूल पैसे वसूल।
समझ गए? तो टैमरिंडस इंडिका, इसमें कौन से एसिड है? Tartaric acid, tartaric acid, tartaric acid. तो ये देखिए एक घंटे के टाइम हमारे ख़त्म हो गए। आ, मुझे पता नहीं चला कब ख़त्म हुए ये। आठ प्रकार के fruit हम पढ़ा पाए आज। Siliquae, capsule, achene, caryopsis, cypsela, nut, samara और लोमेंटम। आठ प्रकार के fruit हम पढ़ा पाए। तो आज यहीं तक बेटा जी, बाकी नेक्स्ट से मिलते हैं। ये ज़्यादा संभावना है कि कल हम सुपर थर्टी क्वेश्चन लेके आएंगे। अभी हम बात करते हैं, पेपर तो मेरे पास आ चुका है, तो प्रूफ रीड करना है तो वो तो दस मिनट का काम है, मैं प्रूफ रीड करने में मैं देख लूँगा। तो संभावनाएं हैं, मैं आपको सूचित कर दूंगा जैसा भी रहेगा। तो आ, क्योंकि संडे को तो मैं करवा नहीं पाऊँगा, संडे को मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, तो सैटरडे को कल ही संभावना है। तो ओके बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी, थैंक यू बेटा जी।